दोस्तों आस तो कर दिया भाई भारी सीन यहां पर आसो स्रोग यहां पर पूरा यह पूरा यह वाट रगस्ती मचानी के लिए यह 55,000 का डिवाइस यहां पर मचा लिया है वैसे 55,000, 50,000, 60,000 की चीज़े तो हम लोग रेगुलर ही खोलते फोलते रहते हैं अब यह थोड़ा स्पेशल है क्योंकि आप मेरे हाथ में जो देख रहे हैं यह Windows 11 के साथ रैडी साथ ही साथ गेमिंग्स में टॉप लॉंच परफोर्मेंस आ ट्रिपल ए टाइटल गेम्स खेल के देखेंगे नॉर्मल विंडोस चला के देखेंगे वह यह चीज बड़ी खतर बागे शुरुआत करेंगे अन्बॉक्सिंग के साथ चलिए जोस्तों धोबी पचाड यहां पे सबसे खतरनाक अन्बॉक्सिंग मतला हां बोल सकते हैं वन ओफ दा एक्सपेंसिव में आती है व्यासे हमने इससे भी एक्सपेंसिव काफी बार कर रखी है इस बर मैटेरियल इसकी तरफ ऐसा है कुछ और इधर भी अपना रॉग यह लिखा हुआ जो दिखता है रिपब्लिक ऑफ गेमर पार्टिकुलर्ली आग लगा दे लग रहा और पीछे के साइड में थोड़ी प्राइजिंग व्राइजिंग की डिटेल लिखी है और इससे ज्यादा कुछ नि और यहां आपने इसको पूरे तरीके सो खोल दिया यह भाई इसका पूरा ओवर्विव देखरो मैंने यहां पर सब कुछ चीजे अपनी हटा दिया और यहां पीछे के साइड में वही सब अपना नॉर्बर यह आगया इस वान तो थ्री को फोर दा एक्शन बॉइस और यह इसको देखते हैं इसको देखते हैं इसको देखते हैं बर सबसे पहले हम लोग कंसोल निकालते हैं इसके साथ बैंड बच जाएगी मेरे हाथ मेरे हाथ मेरे हाथ में आगया है मैं खतम हो जाता हूं आप लोगों को भी पता यार ऐसी पावलो चीजे देखके तब मानोगे क्या यह देख सकते हैं इन माइंड साचुका है रोग यह अपना यह 55,000 ठीक ठाक प्राइसिंग है और यह Z1 एक्स्ट्रीम प्रोसेस उस पर भी आगे बातचीत करते हैं और यह इसका अगर फर्स्ट लूक आप देखो के तो यह भाई क्या घलती है वाल यह स्क्रीन सेंटर में यह अपना जोयस्टिक आगे यहां पर यह सब रहगा इसको ओपन करता हूं यह थोड़ा फाडम फूरी वाला सीन है करना पड़त है दोस्तों यह प्लेस्टेशन टाइप का आरवन एलवन वाला सीन नहीं होता उस तरीके का है कुछ बटन स्था यह सेंटर में स्क्रीन आ जाती है बहुत ही ऑसम लग रही है फुल एजडी स्क्रीन है अगर आपको बता दू एक सो बीस हर्ट की रहने वाली है तो फूल गे इसके अलावा और बोक्स में क्या मिलता है तो यह अभी स्टेंड है इसको देखते है और यह अगर मैं इधर अंदर गुस्ता हूं बहुत प्रीमियम पैकेजिंग है यह आता है सबसे बहले मुझे लग रहा है इसके अंदर दोस्तों डॉकुमेंट्स होंगे आगे इसके अ यहां से स्टेंड लिकल रहा है अलगी पैकिंग रहती है मैंने असूस के हमेशा देखिया और इधर आ गया सबसे पहले बाई एक चार्जर वाले यूनित अगेन यहां से अपना चार्जिंग वाली चीज़े आ गई और इस साइड मुझे लगता एक और केबल होगी हाँ य फटीचर टाइप का है इतनी रो क्वाल्टी यखीर नहीं हो रहा बट यह स्टैंड है इसका यह तो अंडेगी ट्रेड टाइप की लग रही है हासा ही में बहुत कमजोर है प्लास्टिक ही है और ऐसा ही है नॉर्मल ही है इसको तो ऐसे अप नूडल की तरह खाने में भी कुछ डेंजर सीन है ठीक है दोस्तों अंबोक्स करके मेटेरियल इन मा हैंड साचुका है अट्राक्टिव है बाई साथ ही साथ देखो वजन में भी काफी हलका मुलका एहसास है आप फीचर ओवर्वीव के उपर जल्दी से लपेटते हैं सबसे पहले बूट स्क्रीन देख क्योंकि यहार वहां पे रिफ्रेश रेट आपको 120 तक पहुंच गए तो मजा है 7ms का मिलता है साथ में 100% sRGB है 500 निट तक ब्राइटनेस जाती है और ग्लॉसी डिस्प्ले के कारण भाई यह आपको लगेगा नहीं इसके लावा दोस्तों की पैड की काफी संभावना है मतल कर सकते हो साथ में बटन बटन नॉर्मल प्लेस्टेशन टाइप के आपको मिल जाते है R1, L1, L2, R2 यह सब चीज़े साथ में M1, M2 भी पीछे के साइड दिया है और यह सारे बटन भाई कस्टमाइज हो जाते है मतलब विंडोज में क्या बिहवियर रहेगा और साथी साथ गेम्स के हिसाब से भी आप तो पूरी तरीके से सेट कर सकते हो इनका आर्मर ग्रेट सॉफ्ट्वेर से पोर्ट की बात करो तो सबसे अपने अपना हेडफोन वाला पोर्ट आ जाता है एक SD का भी दिया है एक XG मोबाईल है यहां पे एक Type-C का पोर्ट मिलता है साथ मैं और कुछ नहीं है अच्छा दो बटन अपने को मिलते हैं लेफ राइट और राइट में यह वाले बटन से तो अगर मैं प्रेस करता हूं तो यहां पर इनका आर्मर क्रेट सॉफ्ट्वेर यहां पर ओपन हो जाता है यह सबसे पहले गेम लाइबरेरी आगई फिर सेटिंग इस सब्सक्राइबरे लिए अगर आप जाते हो तो यहां से आपको वही कान्फीगर जहां से मैंने बताया थारा डेक्स्टॉप और कर सकते हो बटन सको कस्टमाइज वह वाली सेटिंग है इसके लाब और और बहुत सारे मोड मिल जाते हैं तर्बो मोड आप यहां से चला स और तबाहितार है भाई अगेन मैं बता दू आपको जो भी स्कोर आप यहां पर देख रहे हो लाइक मैक्स थ्रेट पर देख लो या फिर सिंगल थ्रेट पर पर्फोर्मेस देख सकते हो यह top of the line है अगर आप इसको compare करवाते हो तो मैं यहां पर इंटल का 12th का आपको दिखा जेता हूं यह इंटल i5 12th generation का score आप राइट नो देख रहे हो और यह भाई कम आ रहा है as compared to Z1 extreme तो सोच सकते हो क्या ही तबाही वाला प्रोसेसर है बस GPU इनका थोड़ा एक्विवेलेंट है यह प्रोसेसर तो जोड़दार है इसको बोलते है एक्स्ट्रीम वाली चीजे वह मिल रही है अगे इसके अलावा कर audio की behavior देखो वह काफी तावड तोड़ है बात आ चुके audio की तो यहां पे मैंने बाई song अपना चला दिया YouTube और यह मैं जा रहा हूं और वाल्यूम को कर देता हूं अब here is the mic all right the end दोस्तो अब आओ थोड़ी सी यार Windows की performance check मारते मतलब Windows में क्या experience है क्योंके अगे इसमें Windows 11 complete home वाला ready मिलता है अब A to Z सारी चीजे कर सकतो आओ एक बड़ हो जाए ओवर्व्यू ठीक है दोस्तो राइट नौ यह अपना यह अपना यह अलगी यह चर्मक रहा है अब यह देखो इसके अंदर आप ध्यान से देखो जैसा मैं पहले ही दिखा चुका हूं पोर्ट के नाम पे पोर्ट तो ह केबल होती है इसको मैं सिंपली समें लगा दूगा यह मैंने इसमें कर दिया और अब यह सब कुछ चला सकता हूं मैं इसके थ्रू लाविया यह आपके सामने सबसे पहले मैं सया ओन पर तो यह यह अपना सिस्टम आ अब इसको या नग्ज करता हूं यहां पर मिर पास यह यहां पर सेट कर सकते हैं यहां पर पूरी तरीके से अपना connection सेट हो गया और इसी के साथ यहां डिस्पले पर आप देख सकते हो मतलब रोग एली का डिस्पले था ना वह अब हमारी सिस्टम चल चुका अब देखो यहां पर मैं जो कीबोर्ड माउस है इससे पूरे सिस्टम को यूज कर सकता हूं इसके अंदर जो विंडोस 11 अपने को मिलती है उसको पूरी तरीके से इसमें पावर पॉइंट ओपन कर सकता हूं यहां पर चाहूं तो ब्राउजर यह देखरो सकते हो कंप्यूटर है भाई आप इसको कंप्यूटर से कम मस समझना देख रहे हो सारी चीज़े परफेक्ट वर्किंग कर रहे हैं अपने सारे बेसिक वेसिक टाइप की चीज़े कर सकते हो यह देखो यह वीडियो भी अपनी आ रहे है आराम से अमेजिंग तरीके से 1080p 4K वीडियो आप आराम से चला सकते हो इतना कैपेबल है साथ ही साथ अगर इसके अलावा देखो तो Microsoft Store चलाना है इसी स्क्रीन पर सब कुछ चलेगा वो तो सिर्फ मैंने डिस्प्ले बढ़ी कर दी थी ना बाकि हां यहां पर पूरी तरीके से एडिटिंग कर सकते हो बस डिस्प्ले यह अगें यह भी 1080p है और 120hz की डिस्प्ले है यहां पर देख सकते हो यह सारी चीज़े चल रही है बना है बड़ तब भी मैं आपको चलो फोटो शॉप भी देखते हैं तो फोटो शॉप तो काफी सही चल रहा है वाई इसमें को यह सब सॉफ्ट्वेर अराम से चल जाएंगे लोग इस पर कुछ भी चला सकते हो टैली वैली सब चलेगा यह फोटो शॉप प्रीमियर प्रो इसमें बात करने जा रहा है जिसके लिए इस डिवाइस को नॉर्मली डिजाइन करा गया सारी चीज़े चेक करेंगे एंड्रॉइड प्लस PC के तावड तोड सबसे पहले बाई मैंने यह चला दिया आप सब की मन पसंद दीदा बीजी है और इसको बाई मैं टच के साथ तो साथ ही साथ आप देख रहोगे मैं टेच से यूज़ कर रहा हूं अराम से अपना साथ में एक चौर चीज़ अगर आप कंट्रोलर से यूज़ करना चाहते हो तो आप की बाइंडिंग करनी पड़ेगी मतलई इस कंट्रोल से बटन से ही होगा उसके बाद आप कर सकते हो मैं यहां पर आप सब की मन पसंदीदा जीटीए फाइव मेरी खुद भी मन पसंदीदा ऐसी बात नहीं है अब जीटीए फाइव वन नंबर पर तो होनी चाहिए और अगेन भाई एफपिस आप नोटिस कर सकते हो 60 to 70 fps करेंच ली एक दम टॉप ऑफ दा लॉंच यहां पर अप एस सच कोई 2-4 नहीं मिल रहे है अगेन इसका प्रोसेसर ताबर तोड़ है एक चीज और है जब आप गेम खेलोगे इस तरीके की हाइंड गेम सा गई तो यहां पर आप देखो कि हीट बहुत तगड़ी रिलीस करता है साथ में बैटरी की बात करूँ तो दो आवर तीन रखते हो इन सब डिवाइसे पर और लंबा भी चल सकता है बढ़ा एक्स्टेंसिव हीट वाले काम लाइक एडिटिंग यह सब में तो बाई तगड़ी बैटरी उठती है चार्जिंग साथ में मिले तो ही मजा है कि मैंने यहां पर चला दी वैसी है वैलोरेंट वैलोरेंट टाइप की गेम साब अराम से खेल सकते हो मतला आप समझ रहे हो ना मैं दिखाना क्या आपको बताना क्या चाता हूँ अगर एक ट्रिपल ए टाइटल से कमजोर गेम है मतला थोड़ी नियर अबाउट उससे कम वाले है तो वहां पर तो आपको 60 fps अराम से मिलेंगे उससे प् पहले तो 1080p at high settings में 19-20 fps आ रहे थे अगेन भाई यह बहुत extensive गेम है इसके ग्राफिक्स और यह सब चीजे इवन DLSS इन सब को सपोर्ट से जाके यह गेम 80-90 fps जाती है नेक्स्ट मैंने यहां पर ट्राए कर आप साइबर पंक वन ऑफ ग्रेटेस्ट किलर और यह बहुत पसंद है लोह को तो इसके अंदर अपने को अराम से 60 के नियर अबाउट fps मिल रहे है इसके अंदर भी हमने जो setting रखी है वो 1080p की at low setting रखी है उससे उपर जाओगे तो fps ब मिल जा तो ताबड तोड़ है performance मैं बोलूँगा घजब है ठीक ठाक है एक handheld के हिसाब से तो काफी सही है बागी एक दो चीजी मेरे को लगी like कमी टाइप अगर बोलोगे सबसे पहली चीज तो कमी भी क्या है यह तो होगा ही सबसे बहुत ज्यादा निकलती है अगी आपसे ताबड तोड़ है आस उस ने काम तकड़ा किया अब लेक्स बताओ कि इसको खोला जाए steam deck यह सब जो आता है इनको उन पर जाया यह लैन वो को करा जाए यहाँ पे अनबोक बताना कमें बताना बागी चलो इस वीडियो में इतने पसंद आई हो तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर देना मिल नेक्स वीडियो में तब तक लिए बायर जय ही जय भारूत वंदे मातरम